हेलो नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी को BASIC SIKSHA के ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पे। मैं आप सभी के एग्रीकल्चर मेंटर। आज एग्रीकल्चर का हम लोग एग्रोनॉमी का तेईसवां लेक्चर डिस्कस करने वाले हैं बच्चों, ठीक है। तो एग्रोनॉमी में जो है हमने आप सभी को बताया था कि सिलेबस को हमने दो पार्ट में जो है डिवाइड किया हुआ है बच्चों, ठीक है, जिसमें हम लोग मेजर फर्स्ट लेक्चर जो फर्स्ट पार्ट था उसका हम लोगों ने ऑलरेडी आप लोगों को डिस्कस करके बता दिया है, ठीक है। तो जल्दी से जल्दी सभी लोग जो है आज के लाइव सेशन में जुड़ जाइए। और आज बच्चों हम लोग रेशे वाली जो फसल थी उसमें से महत्वपूर्ण फसल के बारे में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, जिसमें हम लोग जूट और कन और कॉटन की जो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बच गए थे उनको आज डिस्कस करने वाला हूं। तो सभी लोग जो है बच्चों इसको जल्दी से जल्दी शेयर कर दीजिए ताकि मैक्सिमम से मैक्सिमम बच्चे जो है हमारे साथ लाइव क्लासेस के दौरान जो है जुड़ पाए। कल मैंने देखा था कुछ बच्चे जो है लेट से ज्वाइन कर रहे थे बच्चों, ठीक है। तो एक चीज़ और, सभी को शेयर कर दो बच्चों ताकि मैक्सिमम बच्चे जो है लाइव क्लासेस में जुड़ पाए हमारे साथ। दृष्टि कुमारी नमस्ते, नमस्ते बेटा। कैप्टन बायो, सौरभ मौर्य, सुदर्शन अस्तानी, पंडित शिवम नमस्ते, नमस्ते। सुनील कुमार पाल गुड इवनिंग बेटा, गुड इवनिंग। चलिए तो सभी लोग जो है जल्दी से जल्दी जुड़ जाइए। आज की सेशन जो है बच्चों हम लोग दो, जैसे कॉटन का जो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स रह गए थे उसको डिस्कस करूंगा आज, और उसके साथ साथ जो है बच्चों नेक्स्ट जो है हम लोग बचे हुए पॉइंट्स जूट के बारे में डिस्कस करेंगे। अगर हम बात करें जूट और कॉटन तो ये दो ऐसे रेशे वाली फसल है बच्चा जिससे अधिक से अधिक क्वेश्चंस आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो सभी लोग जो है जल्दी से जल्दी जुड़ जाइए ताकि आज के सेशन में जो है हम लोग और भी चीज़ें जो है डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं। कैप्टन बायो, शुभम मौर्य, पंडित शिवम, सुनील कुमार पाल, दृष्टि कुमारी, सुदर्शन कुमार गुड इवनिंग बेटा। चलिए तो अगर हम बात करें कॉटन यानी कि गॉसिपियम हिरसुटम के बारे में, तो कल आप सभी को मैंने बताया था कपास के वनस्पतिक नाम से लेके उसमें कैसे उसकी बीज दर होती है, कैसे उसकी खेती की जाती है, उसमें लगने वाले रोग और ये सारी चीज़ें जो है बच गई थी, तो उन्हीं को आज हम लोग कंटिन्यू करेंगे। तो चलिए देखते हैं कॉटन से रिलेटेड जो पॉइंट्स आपके बच गए थे लास्ट लेक्चर में, पहले उसको डिस्कस करेंगे। हाँ, Ram Ram, Mayank Patel, Manoj Kumar good evening, good evening बेटा। हाँ सुदर्शन कुमार, जो भी क्वेश्चंस रहता है बच्चों आप लोग जो है लाइव क्लासेस के दौरान कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो सुधांशु, ठीक है। जो भी आप लोग के डाउट्स रहा करे, जो भी क्वेश्चंस रहा करे, आप लोग जो है इस यहाँ पे हम लोगों के साथ लाइव क्लासेस के दौरान पूछ सकते हैं। Khushi Goyal good evening, Roman good evening, Abhishek Patel, Sudarshan, हाँ Sudhanshu good evening, Dilip Kumar good evening. चलिए तो जल्दी से जल्दी जो है बच्चे जुड़ जाइए ताकि आपके जो है हम लोग शुरू कर सके बच्चों। तो चलिए दो मिनट देख लेते हैं और कौन कौन से बच्चे जो है आ रहे हैं। अभिषेक पाल प्रणाम, प्रणाम बेटा। साक्षी कुमारी हेलो। चलिए तो सभी लोग जो है एक बार जोर सभी लोग जो है शेयर कर दीजिए बच्चों, ताकि आपके फ्रेंड्स भी जो अभी तक जो है लाइव क्लासेस में नहीं जुड़ पाए हैं वो भी जो है समय रहते जो है जुड़ जाएं, ठीक है। Sakshi Kumari good evening, good evening बेटा। चलिए तो अब हम लोग कॉटन यानी कि गोसिपियम हिरसुटम के बारे में बात कर रहे थे, ठीक है। तो कपास में अगर देखोगे बच्चा तो दो चीज आपको ध्यान देना है। जैसे लिंट की हम लोग बात कर रहे थे ना, तो लिंट जो होती है सीड आफ्टर रिमूविंग लिंट, जैसे बीज में से अगर हमने उसके जो फर्स्ट आगे जो लिंट लगे रहते उसको रिमूव कर दोगे तब जो पोर्शन बचेगा उसी को कपास के बीज कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चा उसको हम लोग कॉटन के सीड कहा जाता है, ठीक है। तो कॉटन सीड उसी को कहते हो।
जब उसमें लिंट उसमें से रिमूव कर दोगे तब जो बचा हुआ पोर्शन रहेगा उसे क्या कहा जाता है? कॉटन सीड, यानी कि सीड आफ्टर रिमूविंग लिंट। अब यही प्रोसेस मैंने आप सभी को बताया था, जैसे कल मैंने डीलिंटिंग के बारे में बात किया था, आप सभी से बताया था हमने डीलिंटिंग के बारे में हम लोग बात कर रहे थे। तो कल की क्लास में जो डीलिंटिंग बताया था बच्चों, डीलिंटिंग हम लोग कौन से एसिड का यूज करके कर रहे थे? कॉन्क H two S O four, यानी कि सल्फ्यूरिक एसिड का प्रयोग करके जो है हम लोग कल डीलिंटिंग आप सभी को बताया था मैंने, ठीक है। तो ये जो डीलिंटिंग में और अनुपात कितनी होनी चाहिए थी, तो वन इज टू दस, एक संबंधित दस के अनुपात में हम लोग एसिड इज टू कपास के बीज जो है हम लोग प्रयोग कर रहे थे, ठीक है। हाँ दीपशिखा कश्यप हेलो, हाँ तन्मय सरकार गुड इवनिंग बेटा। चलिए हाँ H two S O four का यूज कर रहे थे, सही बता रहे हो मयंक। तो इसी में डीलिंटिंग जो हम लोग कर रहे थे इसके कारण से क्यों कर रहे थे, तो कपास की जो बीज होती है जिसका प्रयोग करके हम लोग बुआई करते हैं उसके ऑब्टेन करने के लिए, यानी कि कॉटन सीड पाने के लिए जो हम लोग डीलिंटिंग प्रोसेस कर रहे थे, ठीक। उसके बाद अगर देखोगे सीड प्लस लिंट, तो यहाँ पे देखो दो टर्म मैं बताऊंगा यहाँ पे, ठीक है। ये दोनों टर्म में काफी बच्चों में कंफ्यूजन रहता है कि कपास के बीज और लिंट को जोड़ के उसको हम लोग क्या कहते हैं, सीड कॉटन कहते हैं। तो देखो यहाँ पे दो अलग अलग टर्म है, यहाँ पे कॉटन सीड और सीड कॉटन, ठीक है। तो अगर हम लोग सीड में से अगर लिंट को हटा दोगे, ठीक है, सीड में से अगर लिंट को हटा दोगे, क्या करोगे बच्चा, ध्यान से देखो वन बाय वन बता रहा हूं दोनों टर्म, क्योंकि ये आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है। सीड माइनस लिंट, अगर हम लोग सीड में से लिंट को हटा दोगे तो जो बचेगा उसको क्या कहोगे, कॉटन सीड कहोगे, ठीक। लेकिन अगर हम लोग सीड प्लस लिंट अगर करेंगे तो वो क्या हो जाएगा, सीड कॉटन हो जाएगा, ठीक है। तो इन दोनों चीजों को आपको बेसिकली ध्यान देना है, कॉटन सीड और सीड कॉटन का में डिफरेंस क्या होता है। नेक्स्ट बच्चों क्वेश्चन पूछा जाता है, जैसे हम लोग सॉइल की अगर बात करते हैं तो मृदा जो होती है बच्चों वो दो प्रकार की होती है, एक होती है हल्की मृदा और दूसरी होती है हमारी भारी मृदा, ठीक है, यानी कि हेवी सॉइल और लाइट सॉइल, ठीक है, हेवी सॉइल और दूसरा होता है हमारा लाइट सॉइल। तो ये जो हेवी सॉइल और लाइट सॉइल होती है बच्चा, वो किसके बेसिस पे होती है, तो जो सैंड यानी कि बलुई मिट्टी, जो बलू बालू का जो रेत का जो कंटेंट होती है उसके बेसिस पे। अगर किसी सॉइल में, किसी मृदा में अगर रेत का कंटेंट अधिक है, यानी कि वो कैसा सॉइल होगा, लाइट सॉइल होगी। और अगर किसी सॉइल में रेत का कंटेंट कम है तो वो कैसी सॉइल होगी, हेवी सॉइल होगी, ठीक है। तो हेवी सॉइल यानी कि भारी मृदा की अगर हम बात करें बच्चा, तो भारी मृदा में आपको क्या ध्यान देना होगा, इसमें जो है रेत की मात्रा कम होती है और क्ले की कंटेंट क्या होती है, ज़्यादा होती है। और जो लाइट सॉइल होती है बच्चा, जिसको हम लोग हल्की मृदा कहते हैं, तो हल्की मृदा में क्या होती है, रेत की कंटेंट ज़्यादा होती है। तो अगर हम बात करें कपास के खेती के लिए कैसी मृदा चाहिए, ठीक है, तो कपास खेती के लिए एक मृदा कैसी चाहिए, इस पे भी आपके सवाल कई बार पूछा गया है, ठीक है। तो कपास खेती के लिए भारी मृदा की आवश्यकता होती है, ठीक है बच्चा, भारी मृदा। अब भारी मृदा में क्या हो जाएगा, ब्लैक सॉइल, ठीक है, इसे हम लोग ब्लैक सॉइल कह लो या इसे ब्लैक कॉटन सॉइल भी कहा जाता है, ठीक है। ब्लैक कॉटन सॉइल क्यों कहते हैं, क्योंकि इसका प्रयोग करके ही हम लोग क्या करते हैं, कपास की खेती करते हैं। इसीलिए काली मृदा जो होती है बच्चा वो सबसे उपयुक्त होती है किस चीज़ के लिए, खेती के लिए, कपास के खेती के लिए, ठीक है। तो ये पॉइंट भी आपके एग्जाम में कई बार पूछे गए हैं, ठीक है। तो ये दो जो पॉइंट बता रहा हूं, ठीक है, सीड कॉटन और कॉटन सीड, ये दोनों के बारे में आपको ध्यान देना है। और मृदा कैसी चाहिए, कपास खेती के हेतु कैसी मृदा चाहिए होती है, तो उसको ध्यान देना है, ठीक है। हाँ मयंक पटेल, हाँ रेशियो जो है दस वन इज टू टेन होता है एसिड एंड कॉटन का। शुभम मौर्य सही बता रहे हो बेटा। मयंक पटेल, हाँ सर जो लिंट होता है वो बीज से जुड़ा होता है और उसके फल से, हाँ इसीलिए, और उसी को जब हटा देते हो तब उसको क्या कहते हो, कॉटन सीड कहते हैं, ठीक है। और जब जुड़ा हुआ रहता है तो उसको सीड कॉटन कहते हैं, ठीक है। चलिए सही बात है। नेक्स्ट आगे बात करते हैं बच्चों। नेक्स्ट अगर हम बात करें कि इसमें कितनी पॉइंट जो है यहाँ पे आपको ध्यान देना होगा, जैसे आपको कल मैंने बताया था कि किस तरह से आप रेशे की जो स्ट्रेंथ होती है, मैच्योरिटी, फाइबर की जो मैच्योरिटी होती है रेशा की परिपक्वता, वो मापन करने के लिए किस चीज़ का प्रयोग करते हैं, तो परिपक्वता मापन करने के लिए हम लोग एरियलोमीटर का प्रयोग कर रहे थे। तो इसी तरह से fibre is very strong when breaking point is more than 95 KG per square centimetre, ठीक है। अगर हम लोग ब्रेकिंग पॉइंट की बात करें तो रेशा कब मजबूत माना जाएगा, ठीक है, रेशा मजबूत होने के लिए उसका ब्रेकिंग पॉइंट कितना होना चाहिए, उसका ब्रेकिंग पॉइंट पंचानवे केजी पर स्क्वायर सेंटीमीटर से अधिक होनी चाहिए, ठीक है। उतना अगर वो स्ट्रेंथ को वो झेल पा रहा है, यानी कि उतना तक हम लोग जब स्ट्रेच कर रहे हैं तो उतना पॉइंट को अगर वो झेल पा रहा है तो वो क्या है, स्ट्रांग, यानी कि मजबूत रेशा कहलाएगा, ठीक। अब इसमें न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट यानी कि पोषक तत्वों की बात करोगे बच्चा, तो पोषक तत्व अगर देखा जाए तो पोषक तत्वों की में अगर हम लोग मेनली देखते हैं तो हम लोग एनपीके की बात करते हैं, ठीक है। तो इसमें अगर देखोगे तो एनपीके, एनपी और जिंक, नाइट्रोजन फास्फोरस जिंक की मात्रा जो होती है, एनपी और जिंक की मात्रा, तो आपको नाइट्रोजन जो है 100 से 120 केजी, 20 से 30 केजी फास्फोरस और जिंक जो है आपको 15 से 20 केजी की आवश्यकता होती है, ठीक है। तो इसमें जो मुख्य रूप से हम लोग बात करते हैं यही तीन पोषक तत्व जो है इसके लिए आवश्यक होते हैं। अब इसमें वाटर रिक्वायरमेंट की अगर बात करोगे, जल मांग, यानी कि जल मांग इसमें कितनी होती है, तो बच्चा इसका जल मांग जो होती है वो आपका 500 से छः पैंसठ सेंटीमीटर। अब इसको आप लोग अगर मिलीमीटर में करना है तो बच्चों 650 मिलीमीटर, ठीक है। तो 500 से 650 mm जो है मिमी इसमें पानी की आवश्यकता होती है, ठीक है। तो इसकी जल मांग अगर देखोगे तो हमारे जो दलहन क्या कहते हैं, तेलहन फसल और अनाज वाली जितने भी थे, हमने जो पढ़ा है आपका धान, उसके बाद जो है आपने पढ़ा है यहाँ पे गन्ना के बारे में। तो धान और गन्ना के अपेक्षा में जो है इसमें जल मांग जो होती है बच्चों, उसके अपेक्षा इसमें क्या होती है, काफ़ी कम होता है। कितना होता है? 500 से 650 mm ही वर्षा की आवश्यकता होती है, ठीक। अब इसमें अगर नंबर ऑफ काउंट, अब एक चीज ध्यान दे दो सभी लोग कि सबसे पहले आपको यह ध्यान देना होगा, हम्म Abhishek Singh M H A क्या होता है? मिलियन हेक्टर होता है, ठीक है बच्चा। एम एच ए का मतलब होता है मिलियन हेक्टर, ठीक है। हम्म हाँ, good evening Lucky Yadav, good evening. चलिए, एम एच ए का मतलब होता है अभिषेक सिंह मिलियन हेक्टर होता है, ठीक है। अब यहाँ पे नंबर ऑफ काउंट यानी कि देखो, अगर हमें कोई भी फाइबर का क्रॉप है, रेशे वाली जो फसल होती है, उसकी अगर हम लोगों को मजबूती यानी कि उसकी जो लंबाई होती है उसको अगर टेस्ट करना होगा तो हम लोग क्या करते हैं, उसको स्पाइन यानी कि घुमाते हैं, और उसको जितने भी नंबर ऑफ टर्न, कितना टर्न वो घूमेगा उसके बेसिस पे हम लोग उस रेशे की मजबूती यानी कि स्ट्रेंथ को पता लगा पाते हैं, स्ट्रेंथ को। तो उसी को मजबूती देखने के लिए नंबर ऑफ काउंट्स भारतीय गन्ना में कितना टर्न घूमेगा, तो भारतीय कपास की अगर बात करोगे तो भारतीय कपास में घुमावदार संख्या जो होती है, कपास में घुमावदार संख्या जो होती है बच्चा वो कितना होता है आपका, तो इसमें 20-22 टर्न काउंट जो है अगर हो गई तो भारतीय गन्ना को आप लोग इस तरह से भी जज किया जाता है। उसी स्पिनिंग परफॉर्मेंस के बेसिस पे जो है बच्चों हम लोग जज करते हैं कि आपकी जो क्रॉप है वो कितना, हम्म चलिए ठीक है, अगली नेक्स्ट क्लास है जो बच्चों आप लोगों को कंटेंट भी जो है आपको यहाँ पे हिंदी में बताया जा रहा है, लेकिन आप लोगों को रिटर्न कंटेंट भी आपको दोनों लैंग्वेज में रहेगा, ठीक है। यहाँ पे जो चीज़ें रिटर्न भी जो है आपको दोनों लैंग्वेज में दी जाएगी, ठीक है। दृष्टि, परेशान होने की जरूरत नहीं है। अवनीश गोस्वामी दृष्टि, आप लोग का जो कंटेंट है यहाँ पे जो चीज़ें मैं हिंदी में बता रहा हूँ आपको प्रॉपर जो है रिटर्न फॉर्म में ही रहेगा, ठीक है, बाइलिंगुअल रहेगी, आप लोगों को परेशान होने की जरूरत नहीं है, ठीक है। चलिए, good evening. Number of count required for best quality, अगर उच्च क्वालिटी के कपास के लिए जो है बच्चा कितना होना चाहिए कपास, उच्च क्वालिटी कपास के लिए, उच्च गुणवत्ता वाली कपास के लिए कितना होना चाहिए टर्न, तो 80 से 400 होना चाहिए, 400 काउंट। अब देखो एक चीज ध्यान दे दो, इंडियन भारतीय जो कपास होती है उसमें 22 काउंट, यानी कि इससे ऑब्वियसली हमें पता चल रहा है कि हमारी जो देसी कपास होती है वो उतनी अच्छा गुणवत्ता की नहीं होती है। इसलिए हम लोग भारत में भी अगर देखोगे तो सबसे ज़्यादा कौन सी कपास उगाई जाती थी, कल ही मैंने बताया था आप सभी को, सबसे ज़्यादा जो हम लोग संकर कपास की जो होती है हाइब्रिड्स होते हैं वो अस्सी चालीस प्रतिशत क्षेत्रफल में उगाई जा रही थी, छत्तीस प्रतिशत में हम लोग अमेरिकन कॉटन उगाते थे, ठीक है। तो इसी से हम लोगों को पता चलता है कि उसकी क्वालिटी जो होती है बच्चा वो आपका विदेशी कपासों में और अमेरिकन कपास मुख्य रूप से जो है उसमें अच्छी होती है। तो इसलिए नंबर ऑफ काउंट भी जो होता है वो आप देसी कपास का देख सकते हो 22 होती है, लेकिन हम लोग अगर अच्छे क्वालिटी के लिए देखेंगे तो 80 से 400 काउंट के बीच में जो है होना जरूरी होता है बच्चों, ठीक है। तो इस चीज को ध्यान देना है। नेक्स्ट आप सभी के सामने यहाँ पे दिया हुआ which is an elongation outgrowth of an epidermal cell, यानी कि जो देखो कोई भी अगर कोशिका रहता है तो उसकी जो बाहरी त्वचा रहती है, बाहरी जो लेयर रहती है उसी को हम लोग क्या कहते हैं, एपिडर्मिस कहते हैं, बाह्य त्वचा को। तो उसकी जो आउटग्रोथ होती है उसी को हम लोग क्या कहते हैं बच्चा, कॉटन फाइबर कहा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो टर्म बता रहा हूँ उन सभी टर्म के बारे में आपको बेसिकली ध्यान देना है, ठीक है। सबसे पहले आपको ध्यान देना है कि लिंट क्या होता है, ठीक है, लिंट क्या होता है इस चीज़ के बारे में ध्यान दो, ठीक। उसके बाद फर्स्ट के बारे में आप सभी को मैंने बताया था कल, ठीक है। उसके बाद आपको कॉटन फाइबर के बारे में ध्यान देना है। तो ये सब जो टर्म होते हैं ना बच्चों, इन सब टर्म के बारे में आप लोग अगर जब तक बेसिकली ध्यान दे दोगे तो आपको क्या होगा, जब भी आपके टर्मिनोलॉजी बेस्ड जो क्वेश्चंस आते हैं वो आपके जो है हल हो सकते हैं, ठीक है। अब number of fibres in one seed, एक बीज में कितना रेशों की संख्या होगी, तो आपका यहाँ पे साठ हजार से अस्सी हजार फाइबर्स जो होती है उतने वहाँ पे प्रेजेंट होते हैं एक बीज में, ठीक। अब जेनेटिक ट्रेट यानी कि अगर हम लोग बात करें अनुवांशिकी चीज़ों के अध्ययन हम लोग कैसे कर सकते हैं, तो कपास के अनुवांशिकी, कपास के अनुवांशिकी चीज़ों के अध्ययन, कपास के अनुवांशिक गुण के अध्ययन, कपास के अनुवांशिक गुण के अध्ययन रेशे की लंबाई और रेशे की, रेशा की लंबाई और पतलापन से होता है, ठीक है। तो अगर आपका जो रेशा है वो ज़्यादा लंबा तक अगर आप खींच रहे हो, उसके जो घुमावदार जो तरीके से स्पाइन की काउंट कर रहे हो, तो उस समय अगर आपका रेशा लंबा है और बहुत पतला महीन है तो उससे आपको पता चल जाएगा कि आपकी जो फाइबर होती है वो फाइन क्वालिटी की, अच्छी क्वालिटी की है, ठीक। और यहाँ पे कितने, जैसे देखोगे गन्ना, ये क्या कहते हैं, कपास में अगर हम लोग बात करते हैं 20 उसके प्रजाति ज़्यादातर जो है होते हैं, लेकिन मैक्सिमम जो ग्रो, लेकिन उसमें से सिर्फ खेती बच्चों कितने की की जाती है, चार की होती है। कौन कौन सी होती है ये आप सभी को कल ही के क्लास में बता दिया गया था, ठीक है। Gossypium herbarium, herbaceum, Gossypium arboreum, Gossypium hirsutum और था आपका गोसिपियम बार्बाडेंस, जिसमें सबसे कम खेती जो है वो बार्बाडेंस की होती थी, जिसकी फाइबर लेंथ जो होती है वो अच्छी होती है, ठीक है। ये सारी चीजें आपको लास्ट लेक्चर में बता दिया गया, जिन्होंने भी लास्ट लेक्चर नहीं देखा है बच्चों वो आप देख सकते हो, ठीक है। हम्म, चलिए पेरेनियल मीन्स, हाँ कैप्टन भाई, पेरेनियल मीन्स बहुवर्षीय होता है, ठीक है बच्चा। पेरेनियल का मतलब होता है बहुवर्षीय। तो जो भी फ-, जैसे हम लोग कपास की बात करते हैं तो जो उगाने वाले कल्टीवेटेड स्पेसीज होते हैं वो सारे हमारे वार्षिक फसल होते हैं कपास के, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं यहाँ पे कपास में पेरेनियल मतलब होता है बहुवर्षीय, ठीक है। हम्म, हाँ, कपास की मजबूती मापने के लिए माइक्रोमीटर का प्रयोग करते हैं, माइक्रोनियर का प्रयोग करते हैं बच्चों। और हाँ, कपास की जो रेशा की जो परिपक्वता होती है उसके लिए हम लोग एरियलोमीटर का प्रयोग करते हैं, ठीक है मयंक। चलिए हाँ, सबसे कम जो है 0.2 प्रतिशत जो होता है बच्चों वो हम लोग बारबाडेंस का खेती करते हैं, और सबसे अधिक जो होता है वो बच्चों हम लोग यहाँ पे बात करते हैं किसकी, संकर किस्म जो होती है, हाइब्रिड्स जो होते हैं उसकी खेती सबसे अधिक होती है, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान देना है बच्चा। चलिए आगे बातें करते हैं हम अब हम लोग। नेक्स्ट बच्चों ऑप्टिमम पीएच यानी कि इष्टतम पीएच का मान, जो कपास खेती के लिए इष्टतम पीएच का मान, कपास खेती के लिए, कपास खेती के लिए इष्टतम पीएच का मान,
कॉल कर चुके हैं अभी करते हैं अभी करते हैं।
इष्टतम पीएच का मान,
ज़्यादा अभी कल पाँच मिनट में कर रहे हैं।
इष्टतम पीएच कितना होना चाहिए आपका, तो 5.5 से लेके 8 होना चाहिए, ठीक है बच्चा। तो 5.5 से 8 जो पीएच का मान होता है वो आपका क्या है, इष्टतम पीएच का मान है जो आपके कपास खेती के लिए होना चाहिए, ठीक है। 5.5 से लेके 8 पीएच का मान जो है इष्टतम होता है, इस चीज को आपको ध्यान देना है। नेक्स्ट आपको बच्चों ध्यान देना है डेली मिनिमम टेम्परेचर यानी कि अंकुरण के लिए न्यूनतम तापमान, ठीक है, अंकुरण के लिए, अंकुरण के लिए न्यूनतम तापमान जो होती है, अंकुरण के लिए तापमान कितना होना चाहिए मिनिमम जो है बच्चों, तो आपका 16 डिग्री सेंटीग्रेड आपके लिए आवश्यकता होता है, ठीक है। और ये जो टेम्परेचर्स होते हैं बच्चा, ये आप सभी को ध्यान देना है, ठीक है। इस टेम्परेचर से भी आपके कई बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। वनस्पति विकास के लिए कितना चाहिए, इस चीज को ध्यान दे दीजिए। वनस्पति विकास के लिए, तो वनस्पति विकास के लिए बच्चों कितना चाहिए, 21 डिग्री सेंटीग्रेड, यानी कि 21 से 27, लेकिन मेनली जो आपको ध्यान देना होगा अगर एक पॉइंट पे तो 21 डिग्री सेंटीग्रेड वनस्पति विकास के लिए। तो अंकुरण के लिए तापमान आपका 16 डिग्री सेंटीग्रेड, वनस्पति विकास के लिए तापमान 21 डिग्री सेंटीग्रेड। और यहाँ पे जो अगर फल विकास जो होती है, फल विकास के लिए, ठीक है, फल विकास जो हम लोग बॉल डेवलपमेंट कहते हैं, तो फल विकास के लिए बच्चों यहाँ पे 27 से 32 डिग्री की तापमान जो है वो आवश्यक होती है। तो इन चीज़ों को नोट करना है आपको। सबसे पहले अंकुरण के लिए कितनी तापमान की आवश्यकता होती है, तो अंकुरण के लिए 16 डिग्री, वनस्पति विकास के लिए 21 डिग्री, और जो हम लोग की बॉल डेवलपमेंट जो फल का जो विकास होता है जिसमें कपास के जो बीज दाने जो रेशा जहाँ पे लगे रहते हैं उसके विकास के लिए 27 से 32 डिग्री तापमान की आवश्यकता होती है। Suitable day time temperature for bud formation और पुष्पन के लिए, तो पुष्पन के लिए बच्चों आपको ध्यान देना है, पुष्पन के लिए, पुष्पन के लिए कितना तापमान चाहिए, तो आप सभी को ध्यान देना 20 डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक या फिर 40 डिग्री सेंटीग्रेड से कम। तो पुष्पन के लिए बच्चों 20 डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक तापमान की आवश्यकता होती है। लेकिन यहाँ पे नाइट टेम्परेचर कितना होना चाहिए, रात्रि समय में, रात्रि समय पर तापमान, रात्रि समय में तापमान कितना होना चाहिए, तो रात्रि समय में तापमान जो होता है बच्चों वो आपका 12 डिग्री से अधिक होना चाहिए। ये सारे टेम्परेचर, क्योंकि एक चीज जान लो, कोई भी फसल की हम लोग अगर बात करते हैं, ठीक है, हम्म, कोई भी फसल की अगर हम लोग बात करते हैं तो एक चीज ध्यान देना होगा, जरूरी होता है बच्चा, ठीक है। क्या जरूरी होता है कि आपका यहाँ पे तापमान, जैसे जलवायु, जलवायु क्या है, सबसे महत्वपूर्ण फैक्टर है क्रॉप डेवलपमेंट के लिए और ग्रोथ के लिए, फसल वृद्धि विकास के लिए सबसे महत्वपूर्ण चीज क्या है आपका जलवायु, जिसमें आपका टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी, क्लाइमेट, ये सारी चीजें उसमें इंक्लूड होती है, टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी, ये सारे फैक्टर्स। तो उसी को लिए, इसी लिए आप लोगों को अलग-अलग चरण में, जैसे एक फसल होता है उसके वृद्धि विकास के शुरू में जो बुआई होती है उसके अंकुरण से लेके उसके हार्वेस्टिंग यानी कि कटाई तक जो है आपको उसके बहुत से स्टेजेस में जो आपके अलग-अलग जलवायु की आवश्यकता होती है, ठीक है। जैसे आप सभी ने धान और गेहूं में भी देखा होगा अलग-अलग कंडीशन पे, जैसे वनस्पति विकास के लिए अलग जलवायु की आवश्यकता होती है, प्रजनन विकास के लिए अलग और फल विकास के लिए अलग। तो इसी तरह से कपास के केस में भी बच्चा अंकुरण के लिए 16 डिग्री सेंटीग्रेड, वनस्पति विकास के लिए 21 डिग्री, फल विकास के लिए 27 से 32 डिग्री, उसके बाद पुष्पन के लिए 20 डिग्री से अधिक और रात्रि समय में तापमान पुष्पन के लिए कितना होना चाहिए तो 12 डिग्री से अधिक। तो इस तरह से बच्चों आपको वन बाई वन ध्यान देना है, ठीक है। हम्म, शिवम यादव नमस्ते सर जी, नमस्ते। अरुण पटाल, अरुण प्रताप पटेल, चलो बेटा, ठीक है। तो अब हम लोग जो है बच्चों नेक्स्ट पॉइंट बात करते हैं मिनिमम मीन रिलेटिव ह्यूमिडिटी, जैसे आर एच फैक्टर जो होता है जिसको हम लोग रिलेटिव ह्यूमिडिटी कहते हैं, ठीक है। रिलेटिव ह्यूमिडिटी यानी कि आर्द्रता कितनी होनी चाहिए, ठीक है। आर्द्रता जो होती है बच्चा वो कितना प्रतिशत होना चाहिए, 70% आर्द्रता की आवश्यकता होती है। उसके बाद fibre elongation process is complete by कितना दिन में जो है रेशे की लंबाई कितने दिन में कंप्लीट हो जाती है, ठीक है। रेशे का, रेशा की रेशे, रेशा का विकास जो होता है बच्चा वो 21 से 24 दिन के अवधि के अंदर जो है वो कंप्लीट हो जाती है। जैसे एक बार हमारा रेशे का फॉर्मेशन हो गया, रेशे का निर्माण हो गया, तो उसका जो वृद्धि विकास होने के लिए, पूरी तरह से डेवलप होने के लिए उसमें 21 से 24 दिन की अवधि की आवश्यकता होती है। अब इसमें देखो पुष्पन का समय, पुष्पन का समय कितना समय बाद आता है, पुष्पन का समय, तो पुष्पन का समय जो होता है बच्चों वो आपका 70 से लेके 100 दिन, यानी कि बुआई के 70 से 100 दिन बाद, बुआई का 70 से 100 दिन बाद जो है पुष्पन का समय होता है, बुआई का 70 से 100 दिन बाद, ठीक है। तो आपको ये ध्यान देना होगा बुआई के कितना दिन बाद जो है पुष्पन का समय होता है, तो 70 से 100 दिन बाद। जैसे आज बुआई हो गई है तो 70 से 100 दिन में जो उसमें पुष्पन पूरी तरह से डेवलप हो जाएगी। और एक चीज़ मैंने कल ही आप सभी को बताया था टॉपिंग और निपिंग के लिए, तो फटाफट जो भी बच्चे कल की क्लासेस में प्रेजेंट थे फटाफट हमें बता दीजिए। हम्म, ठीक है, हम्म, सभी लोग फटाफट बता दीजिए कि कपास में जो है बच्चा वो हम लोग टॉपिंग यानी कि जो शीर्ष कर्दन कर रहे थे वो कितना दिन बाद कर रहे थे, ठीक है। देखते हैं कौन कौन जो है बच्चे। हाँ प्रदीप गुड इवनिंग बेटा, गुड इवनिंग। चलिए फटाफट आप सभी लोग बता दीजिए कि कपास के केस में बच्चा आप जो टॉपिंग यानी कि शीर्ष कर्दन जो कर रहे थे वो कितना दिन बाद कर रहे थे। हम्म हाँ सर मैं BA का स्टूडेंट हूँ बट आपकी क्लास में अच्छा लग रहा है। चलो ठीक है बच्चा, कोई दिक्कत नहीं, आप लोग जो है क्लासेस अटेंड कर सकते हो एग्रीकल्चर की भी। हम्म हाँ शुभम मौर्य, ठीक है, सही बता रहे हैं, 80 से 90 दिन बाद, यानी कि बुआई के 80 से 90 दिन बाद जो होता है बच्चा वो हम लोग करते हैं। नेहा कुमारी, शुभम मौर्य सही बता रहे हैं दोनों लोग, 80 से 90 दिन बाद, यानी कि शीर्ष गर्दन जो होती है बच्चा वो बुआई से 80 से 90 दिन बाद। दीपशिखा कश्यप भी सही बता रहे हैं, अरुण प्रताप पटेल 80 से 90, दिलीप कुमार 80 से 90 दिन बाद। चलो सही है बेटा। इसी तरह से बच्चों रिवीजन आपको लिए, इसीलिए हम लोग जो है यहाँ पे क्लासेस के दौरान भी जो आप लोगों को क्वेश्चंस कुछ कुछ चीज़ें हम लोग रिवाइज कराते रहते हैं, ठीक है। अगर हम लोग स्क्वायरिंग यानी कि जो पुष्पन हो रही थी, जो स्क्वायर डेवलपमेंट हो रही थी, वो कितने समय, तो 35 से 70 दिन बाद, ठीक है। तो स्क्वायर का डेवलपमेंट कितना दिन बाद होता है, 35 से 70 दिन बाद। पुष्पन का डेवलप पीक फ्लावरिंग स्टेज यानी कि सबसे उच्चतम जो पुष्पन होती है, पुष्पन किस समय पर होती है, तो 70 से 100 दिन बाद, ठीक। उसके बाद अगर बात करें कि कॉटन पेटल्स 90% साइज कितने दिन के अंदर, तो ये इसमें आपको ध्यान देना होगा 15 से 18 दिन के अंदर जो है आपका यहाँ पे क्या होता है, कपास के बॉल का विकास, कपास के बॉल का विकास 15 से 18 दिन के भीतर हो जाता है, 15 से 18 दिन में हो जाता है। तो इस तरह से बच्चों अलग-अलग जो है पॉइंट आपको लोगों को बता दिया मैंने। अब हम लोग बात करते हैं बच्चों इसमें लगने वाले महत्वपूर्ण कीट के बारे में, ठीक है। कपास में लगने वाले महत्वपूर्ण कीट के बारे में हम लोग बात करते हैं, ठीक है। तो कपास के महत्वपूर्ण कीट, कपास के महत्वपूर्ण कीट। अब बच्चों एक चीज ध्यान दे दो, कोई भी अगर हम लोग फसल पढ़ते हैं तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि उसमें कौन-कौन से कीट लगते हैं, उसके गंभीर कीट क्या है और उसके वनस्पतिक ना, उसके जो जूलॉजिकल नेम होते हैं, ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। क्योंकि अगर आप सभी ने 2021 के एग्जाम्स दिए हैं तो आप सभी ने देखा होगा कि क्वेश्चंस जो आते हैं बच्चों, इस तरह के क्वेश्चंस आपके कई पूछे जाते हैं। जैसे मैच द फॉलोइंग करके जो है आपको इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम में, जिसमें आपको एक तरफ कपास का नाम रहेगा और दूसरे तरफ उसका जूलॉजिकल नेम रहता है, और आपको क्या मैच द फॉलोइंग तरह के क्वेश्चंस जो आपके एग्जाम्स में काफ़ी पूछे जाते हैं। तो इसलिए आपको बच्चों यहाँ पे ये ध्यान देना होगा कि कौन सा कपास का कीट है जिसका वनस्पति जूलॉजिकल नेम यहाँ पे आपको अपोजिट साइड में दिया हुआ है, ठीक है। जैसे हम लोग बात करते हैं पिंक कपास के महत्वपूर्ण कीट में, पहले आप सभी के सामने दिया हुआ है पिंक बॉलवर्म, ठीक है। तो पिंक बॉलवर्म की अगर हम बात करेंगे तो पिंक बॉलवर्म जो गुलाबी सूंडी कीड़ा होता है बच्चा, तो गुलाबी सूंडी में जो है सबसे पहले जो लगता है उसका गुलाबी सूंडी, ठीक है। तो गुलाबी सूढ़ी कीड़ा जो होता है बच्चा, इसमें आपको ध्यान देना होगा, इसका पेक्टिनोफोरा गोसिपिएला होता है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आपको ध्यान देना है स्पॉटेड बॉलवर्म का, ठीक। स्पॉटेड बॉलवर्म का क्या होता है, इरियास विटेला। उसके बाद नेक्स्ट आपके सामने अमेरिकन बॉलवर्म का होता है हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा। नेक्स्ट होता है रेड कॉटन बग, जिसका है डिसडर्कस किंगुलस, किंगुलेटस, ठीक है। तो इस तरह से जो है आपको ये ध्यान देना होगा। नेक्स्ट सफेद मक्खी, जिसको हम लोग कहते हैं व्हाइट फ्लाई, सफेद मक्खी। तो सफेद मक्खी का जो होता है बच्चा वो आप सभी के सामने दिया हुआ है बेमिसिया टबाकी। और उसके बाद एफिड्स यानी कि माहो का बच्चों यहाँ पे दिया हुआ है, आपको ध्यान देना है एफिस गोसिपी। तो देखो एक और चीज मैं आपको ट्रिक बता दूं, जिस तरह से बच्चे काफी परेशान होते हैं जो भी हमारे साथ जुड़े रहते हैं और जो मैथ बायो बैकग्राउंड जिनकी नहीं रही है, वो लोग इस तरह के क्वेश्चंस में और इस तरह की चीज़ें जो है याद करने में जो काफ़ी परेशान होना पड़ता है उनको। तो उनके लिए मैं एक चीज़ बता दूं बच्चों, कहीं पर भी अगर आप पढ़ोगे एफिड यानी कि माहो की बात करोगे तो आपका जो जेनस रहेगा ना वो सेम रहेगा, एफिसी रहेगा, और उसके पीछे वाली जो स्पेसिस रहेगी वो आपका जो फसल होगा, जिस जिस भी फसल में लग रहा है उससे रिलेटेड होगा। जैसे हम लोग कपास की अभी पार्टिकुलर बात करें तो कपास में क्या होता है, गोसिपियम हिरसुटम, तो इसमें क्या हो जाएगा, गोसिपी हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आप देख रहे हो यहाँ पे भी गोसिपिएला, पेक्टिनोफोरा गोसिपिएला, इसको स्पोडोप्टेरा लिटूरा भी कहते हैं, ठीक। तो इस तरह से बच्चों आपको इस तरह एक ये भी तरीका है जिस तरह से आप कर सकते हो। और सफेद मक्खी तो क्या है, बहुत सारे फसल में आपके लगते हैं, और ये हमारे एक तरह का वेक्टर यानी कि वाहक का कार्य भी करता है। जैसे जो भी विषाणु जनित रोग होते हैं तो विषाणु जनित रोग में पहुंचाने का काम, एक जगह से दूसरे जगह स्थानांतरण करने का काम, यानी कि एक अगर फसल में लग गया तो दूसरे फसल में उस विषाणु के जो जीव रहते हैं, जो कैरेक्टर रहते हैं जिसके कारण से रोग लगता है, उसको प्रसारित करने का काम भी हमारा क्या करता है, सफेद मक्खी करता है। तो ये बेसिकली एक कीट तो है ही, साथ में ये विषाणु जनित रोगों के लिए वाहक का कार्य भी करता है। तो इस तरह से आपको ध्यान देना होगा, ठीक है। और ये पिंक बॉलवर्म जो होता है ये मुख्य कीट है बच्चा, क्या है आपका, ये मुख्य कीट है, यानी कि मुख्य कीट जो मुख्य रूप से जो नुकसान पहुंचाता है वो गंभीर कीट कह लो या मुख्य कीट कह लो। तो ये आपके लिए क्या हो जाएगा बच्चा, आपका पिंक बॉलवर्म जो होता है वो आपका क्या है, हम्म हाँ मृत्युंजय कुमार, हाँ साइंटिफिक नेम है बच्चा है, ठीक है, ठीक। उसके बाद जो है इसको अमेरिकन सूडी कीड़ा, ठीक है। तो इस तरह से बच्चों ये सारे जो है महत्वपूर्ण कीट थे और इसके जो यहाँ पे साइंटिफिक नेम कह लो या जूलॉजिकल नेम कह लो, ये सारी चीजें यहाँ पे दी हुई है, ठीक है। तो इस तरह से आपको जो है रितेश मिश्रा प्रणाम बेटा, हम्म हाँ, सभी का हिंदी बता दिया गया है दृष्टि कुमारी, ठीक है, तो आप लोग यहाँ से नोट कर सकते हो। ये इधर जो है आप सभी के सामने यहाँ पे जो बटन जूलॉजिकल नेम दिया हुआ है, यानी कि साइंटिफिक नेम दिया हुआ है, इसको जो आपको इसी फॉर्म में जो है आपको आएगा, ठीक है। और यहाँ पे आप सभी के सामने जो है कीट का नाम और उसको हिंदी में भी क्या कहते हैं, दोनों ही लैंग्वेज में आपको कीट का नाम बता दिया गया है, ठीक। उसके बाद बच्चों नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं कपास में लगने वाले कुछ रोगों के बारे में, ठीक है। कपास में लगने वाले महत्वपूर्ण रोग, ठीक है, कपास के महत्वपूर्ण,
फाइव नाइन्टी एट है सेकंड राउंड में, ठीक है।
कपास के महत्वपूर्ण कीट रोग के बारे में, कपास के महत्वपूर्ण रोग, ठीक है।
पाँच आदमी
अब कपास के महत्वपूर्ण रोग जो होता है उसके बारे में बात कर लेते हैं।
पाँच
कपास के महत्वपूर्ण रोग बच्चों क्या होगा, तो फ्यूजेरियम विल्ट। अब फ्यूजेरियम जो होता है, एक चीज ध्यान ध्यान दे दो, जो भी फसल आप पढ़ते हो, ठीक है, सारे फसल में जो फ्यूजेरियम होता है वो फ्यूजेरियम ऑक्सीस्पोरम के कारण से ही होता है। उकठा रोग, इसको हम लोग क्या कहते हैं बच्चा, उकठा रोग भी कहते हैं, ठीक है। तो उकठा रोग जो होती है बच्चा, वो आप सभी को ध्यान देना होगा। उकठा रोग हमेशा जो है फ्यूजेरियम ऑक्सीस्पोरम। अब यहाँ पे फंक्शनल जो स्पेसिस होते हैं ना, ये आपका अलग अलग फसल में अलग अलग हो जाएगा, लेकिन जो फ्यूजेरियम विल्ट जो उकठा रोग होता है वो मुख्य रूप से जो है बच्चों, ये आप सभी को फ्यूजेरियम विल्ट हमेशा क्या ध्यान देना है, फ्यूजेरियम ऑक्सीस्पोरम के कारण से ही होगा। लेकिन ये जो आपका फंक्शनल स्पेसिस है ना, ये अलग अलग फसल में बदल जाती है, ठीक है, तो इस चीज को ध्यान देना होगा। चलिए उसके बाद बच्चों यहाँ पे एंथ्रेक्नोज, जो एंथ्रेक्नोज हमेशा से ध्यान देना कोलेटोट्राइकम के कारण से ही होता है। और ये जो ट्रिक्स होते हैं ना कि किस तरह से आपको ध्यान देना है, ठीक है, तो ये इसको अलग से आपको रटने की जरूरत नहीं है बच्चा, ठीक है। आपको मैं बार बार रिपीट करता हूं कि चीज़ों को रटने के चक्कर में मत पड़ो, ठीक है। एक चीज़ बस ध्यान दे दो छोटा सा कि कहीं भी फसल, कोई भी फसल अगर आप पढ़ते हो, चाहे अभी हम एग्रोनॉमी में पढ़ रहे हैं, हॉर्टिकल्चर उद्यान विज्ञान पढ़ेंगे, तो उसमें भी आपको लगभग तीस चालीस फसल पढ़ने होंगे, जिसमें आपको सब्जी वाली फसल, ठीक है, उसके बाद फ्रूट्स, फ्लावर, इस तरह से आपको अलग अलग फसलों के बारे में जब पढ़ते हो तो हर एक फसल में इस तरह के रोग लगने वाले रोगाणु आएंगे, ठीक है, कीट आएंगे, तो अलग अलग आपको जो है रटने की जरूरत नहीं है। बस एक कॉन्सेप्ट थोड़ा सा बना लोगे तो आपका काम जो है हल हो सकता है। जैसे एंथ्रेक्नोज जो होता है बच्चों, वो कोलेटोट्राइकम के कारण से ही होगा। और पीछे वाला स्पेसीज मैंने आपको बताया ही था कि जो भी संबंधित फसल में लगने वाले होते हैं उससे रिलेटेड होता है कहीं ना कहीं, यानी कि गोसिपी जो होगा वो क्या है आपका गोसिपियम से रिलेटेड है। तो इसी तरह से <coughs> anthracnose is caused by Colletotrichum gossypii. उसके बाद बच्चों नेक्स्ट आपको बीज उपचार जो होती है वो किसके लिए करते हैं, ठीक है, बीज उपचार। बीज उपचार बच्चों हम लोग किससे करते हैं, तो एग्रोसन से करते हैं, ठीक है। और कितना मात्रा में, तो 2.5 ग्राम पर केजी ऑफ सीड, यानी कि एक केजी बीज के लिए जो हम लोग कितना यूज करते हैं बच्चों, ढाई ग्राम एग्रोसन का प्रयोग करके बीज उपचार किया जाता है, ठीक है। तो कपास में बीज उपचार के हेतु, और बीज उपचार क्यों करते हो, ताकि जितने भी हमारे कवक से जनित रोग होते हैं, जितने भी हमारे जीवाणु जनित रोग होते हैं, तो उन सभी के नियंत्रण के लिए बुआई से पूर्व ही हम लोग क्या करते हैं, बीज की उपचार करते हैं, और तब हम लोग बुआई करते हैं, ताकि जिसके कारण से हमारे जो फसल आने वाले जो अंकुरित फसल होते हैं उन सभी में जो है उस तरह के रोगों के जो है इंसिडेंस वो जो है कम हो जाए, ठीक है। तो इस चीज़ को आपको ध्यान देना होगा। चलिए आगे फिर हम लोग बात करते हैं बैक्टीरियल ब्लाइट, यानी कि झुलसा रोग, ठीक है। अब इसमें जो बच्चा झुलसा रोग जो होती है वो किसके कारण से होता है, तो बैक्टीरिया है तो जेंथोमोनास मालवेसियरम, क्योंकि मालवेसी फैमिली का हमारा ये पौधा था, कपास कौन सी कुल का पौधा था, मालवेसी, तो इसीलिए मालवेसियरम, और बैक्टीरिया है तो जेंथोमोनस के कारण से लगेगा, ठीक है। और ये जो हमारा बैक्टीरियल लीफ ब्लाइट होता है वो कैसे होती है, तो इंटरनली सीड बॉन्ड, यानी कि बीज के अंदर जाके जो है इस बैक्टीरिया क्या करती है, इन्फेक्शन कॉज करती है, ठीक है। हम्म, साहिल बंसल प्रणाम, सब बढ़िया है बेटा। चलिए, तो इस तरह से आपको ध्यान देना होगा कि जो आपका जो बीज लगने वाले जो रोग होते हैं वो कहाँ पर पाए जाते हैं। तो ये जो हमारा बैक्टीरियल ब्लाइट यानी कि जो जैव, हाँ बैक्टीरियल ब्लाइट जो झुलसा रोग होती है उसके जो रोगाणु होते हैं, जो बैक्टीरिया होता है वो हमारे बीज के अंदर पाया जाता है। इंटरनल मतलब आंतरिक रूप से हमारे बीज के अंदर वो उपस्थित होती है और उसके कारण से जो है वो वहीं से हमारे फसलों में जो है नुकसान पहुंचाने का काम शुरू करता है। और इसके बीज उपचार के लिए, ठीक है, झुलसा रोग के उपचार, झुलसा रोग से बचने हेतु बीज उपचार के लिए हेतु बीज उपचार किससे द्वारा करोगे, तो स्ट्रेप्टोमाइसिन के द्वारा करोगे, ठीक है। तो झुलसा रोग के लिए स्ट्रेप्टोमाइसिन यूज करोगे और यहाँ पे जो हम लोग बात कर रहे थे एंथ्रेक्नोज से बचने के लिए एग्रोसन का प्रयोग करोगे, ठीक है। तो अगर आपको ध्यान देना होगा तो दोनों ही चीज़ें आपको ध्यान देना है कि किस किस चीज़ का आप प्रयोग करके आप उस फसल से, उस रोग से बचा सकते हो। तो बैक्टीरियल झुलसा रोग के लिए स्ट्रेप्टोमाइसिन और एंथ्रेक्नोज के लिए एग्रोसन, तो ठीक है। तो इस दोनों ही चीज़ों को आपको बेसिकली जो है बच्चों ध्यान देना होगा, ठीक। उसके बाद हम लोग यहाँ पे रोग नियंत्रण के लिए बात करते हैं, ठीक है। रोग नियंत्रण के लिए, ठीक है, रोग नियंत्रण में आपको ध्यान देना होगा कुछ रोग, जैसे हम लोग बैक्टीरियल ब्लाइट जो थी, ठीक है, बैक्टीरियल झुलसा रोग, ठीक है, जीवाणु जनित झुलसा रोग जो था उसके लिए हम लोग क्या यूज करते थे, सीओसी यानी कि कॉपर ऑक्सीक्लोराइड, कितना ढाई केजी प्रति हेक्टर के दर से प्रयोग कर रहे थे। उसके बाद अल्टरनेरिया लीफ स्पॉट, जो पत्तियों पे धब्बा लगता है उसके लिए मैनकोजेब का प्रयोग कर रहे थे। और यहाँ पे जो बॉल रॉट होती है उसके लिए कार्बेंडाजिम का प्रयोग कर रहे थे और रूट, रूट रॉट के लिए स्पॉट एप्लीकेशन कार्बेंडाजिम का प्रयोग कर रहे थे। इस तरह से बच्चों आपको ध्यान देना होगा, ये जो कार्बेंडाजिम होता है चाहे थिराम होता है वो मुख्य रूप से बच्चों हम लोग किस चीज़ के लिए प्रयोग करते हैं, बीज उपचार के लिए प्रयोग करते हैं। तो इस चीज़ को ध्यान देना है। चलिए, तो कपास से रिलेटेड बच्चों इतने ही कहानी थी हमारी, ठीक है, इतने ही चीज़ों को आपको ध्यान देना है। आपको कपास में सारी चीज़ें जो इसकी स्टार्टिंग जो है आप लोगों को प्रीवियस लेक्चर जो आप लोग लेक्चर 22 अगर आप देखोगे तो उसमें आपको डिटेल में बताया था कपास के इंट्रोडक्शन से लेके मेन मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट जिससे क्वेश्चन पूछे सारी चीज़ें डिस्कस कराई गई थी और जो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो छूट गए थे कपास के बारे में उसको जो हम लोग डिस्कस कर लिए, ठीक है। अब हम लोग शुरू करते हैं बच्चों आज के लेक्चर में मुख्य दूसरा जो है फसल, हमारे जो रेशे वाली फसल में जो सेकेंड इंपॉर्टेंट फसल होती है उसके बारे में हम लोग बात करते हैं, ठीक है। तो सभी लोग जो है देख लीजिए कपास से रिलेटेड इतने ही पॉइंट्स हम लोगों को करने हैं, ठीक है। अब हम लोग बात करेंगे बच्चा यहाँ पे जूट के बारे में। जूट में अगर हम बात करें तो जूट भी जो है बिहार, अगर बिहार साइड, अगर जो भी बच्चे बिहार साइड से जुड़े हुए हैं तो उनको पता होगा कि जूट जो है हमारा क्या है, एक महत्वपूर्ण रेशे वाली फसल है, ठीक है। इसके भी जो है हम लोग जैसे जूट का बोरा वगैरह बनाने के लिए हो, चाहे ये रेशा उत्पन्न करने के लिए जो हम लोग इसमें भी यूज करते हैं, ठीक है। तो इसमें जो अगर हम बात करेंगे बच्चों तो यहाँ पे आप सभी शुरू करते हैं अब जूट के बारे में। तो जूट यानी कि कॉर्कोरस स्पेसिस, ठीक है। जूट की अगर हम बात करेंगे तो जूट का जो वनस्पतिक नाम होता है वो क्या होता है, कॉर्कोरस स्पेसिस, ठीक है। तो कॉर्कोरस स्पेसिस हमारा क्या है, जूट का वनस्पतिक नाम है। तो जूट का वनस्पतिक नाम आप सभी के सामने दिया हुआ है कॉर्कोरस स्पेसिस। उसके बाद इसकी फैमिली जो होती है बच्चा, ये किस कुल का पौधा होता है, तो इसका जो कुल होता है वो आप सभी के सामने यहाँ दिया हुआ टिलिएसी। लेकिन कहीं कहीं जो है आप लिटरेचर्स में देखोगे तो कहीं कहीं इसके कुल को जो है मालवेसी के नाम से भी दिया जाता है, ठीक है। तो आपको दोनों ही चीजें बता दे रहा हूं ताकि आप, लेकिन प्रायोरिटी किसको दोगे, पहले अगर टिलिएसी दिया हुआ है तो आप इसको प्रायोरिटी देना है, ठीक। उसके बाद नेक्स्ट अगर नहीं इनकेस दिया हुआ तब जाके आप मालवेसी पे जाओगे, ठीक है। तो महत्वपूर्ण जो आपको एक फैमिली अगर लगानी होगी तो आप क्या लगाओगे, तो इसका जो है वनस्पतिक नाम जो होती है वो कॉर्कोरस, और इसकी जो कुल होती है बच्चा वो आप सभी के सामने दिया हुआ है, ये हमारा टिलिएसी या फिर आप सभी के लिए मालवेसी कुल का है, ठीक है। और अगर हम बात करें तो ये भारत का महत्वपूर्ण रेशे वाली फसल है, ठीक है। भारत का महत्वपूर्ण रेशे वाली फसल है ये, भारत का महत्वपूर्ण रेशा फसल, ठीक है। भारत में महत्वपूर्ण रूप से जो रेशा वाली फसल होती है बच्चा वो आप सभी के सामने जूट है, ठीक। और अगर हम बात करें भारत में जूट के की जो सबसे मेन जो उत्पादन होती है बच्चों, सबसे बड़ा उत्पादन उत्पादक कौन है, तो इसका उत्पादक सबसे बड़ा जो है बच्चों वो क्या हो जाएगा आपका भारत। भारत क्या है, विश्व में सबसे बड़ा उत्पादक है, ठीक है। विश्व में जूट का सबसे बड़ा उत्पादक, विश्व में जूट का सबसे बड़ा उत्पादक, सबसे बड़ा उत्पादक भारत है, ठीक है। तो विश्व में सबसे बड़ा उत्पादक जो होती है बच्चा वो क्या है आपका भारत है, ठीक। अब इसमें गुणसूत्र संख्या से रिलेटेड भी आप सभी को बता दूं कि काफी डाउट्स रहती है, तो टू एन इज इक्वल इसमें जो है आठ होता है, ठीक है। इसमें जो है हम लोगों को डाइवर्सिटी पाई जाती है, ठीक है। इसमें अलग अलग स्पेसीज में जो है इसमें गुणसूत्र की संख्या अलग अलग होते हैं, ठीक है। आठ होता है, चौदह होता है, सोलह होता है, तो इस तरह से आपको ध्यान देना होगा, ठीक है। इसमें गुणसूत्र की संख्या में जो है डाइवर्सिटी पाई जाती है। अब इसकी उत्पत्ति स्थान अगर देखा जाए तो उसकी उत्पत्ति स्थान क्या होता है बच्चा, तो भारतीय इंडियन सब कंटिनेंट, ठीक है। तो उसका उत्पत्ति स्थान जो होता है वो इंडियन सब कंटिनेंट होता है, और सबसे ज़्यादा इसकी खेती भी जो होती है बच्चा वो भारत में ही की जाती है, ठीक है। तो भारत ही सबसे बड़ा इसका उत्पादक भी है, ठीक। हम्म <coughs> चलिए हाँ बिहार में जो है आप सभी को देखे होंगे जूट की जो है काफ़ी अच्छी खेती भी की जाती है, ठीक है बच्चा। मृत्युंजय कुमार सर जी हम बिहार से हैं, ठीक है बच्चों। तो जो भी बिहार ओरिजिन के बच्चों उनको हाँ वरुण ब्राउन गोल्ड, हम्म हाँ बोड़ी बनाया जाता है, सही बात है, टीलीएसी, हम्म चलिए उसके बाद हम लोग बात करते हैं ये महत्वपूर्ण ये क्या है, रेशे वाली फसल है भारत के लिए, ठीक है। तो भारत का महत्वपूर्ण रेशे वाली फसल है, ये आप सभी को बता दिया मैंने। और विश्व में भारत का स्थान क्या है, पहला स्थान है, ठीक है। तो जूट के उत्पादन में, जूट उत्पादन में विश्व में भारत प्रथम स्थान पर है, ठीक। उसके बाद बच्चों यहाँ पे अगर भारत में बात करेंगे तो वेस्ट बंगाल जो होती है वो क्या है, फर्स्ट स्थान पर है एरिया एंड प्रोडक्टिविटी में, प्रोडक्शन में। लेकिन प्रोडक्टिविटी के अगर हिसाब से देखोगे तो बिहार पहला स्थान पर है, ठीक है। प्रोडक्टिविटी के हिसाब से देखोगे तो बिहार है पहला स्थान पर, ठीक। उसके बाद बच्चों यहाँ पे weight of one bale of jute, यानी कि एक गठरी जो जूट का वजन, एक गठरी जूट का वजन, एक गठरी जूट का वजन कितना होता है, इस चीज को ध्यान देना है। तो एक गठरी जूट का वजन जो होता है बच्चों वो होता है 180 केजी। कपास के केस में 170 केजी था, ठीक है। तो इस चीज को मत भूलिएगा, ठीक है। हम्म, सुदर्शन अस्तानिया बिहारी, चलिए अच्छी बात है। उसके बाद बच्चों इसका बीज दर की बात करते हैं, ठीक है। कपास का जो बीज दर होता है वो आपका क्या होता है, इसमें 6 से 8 केजी प्रति हेक्टर के दर से जो है आपका यहाँ पे बीज की बुआई होती है। और बीज दर अगर आप सभी को दिया जाए, देखो अभी कुछ दिन में जैसे क्लासेस हम लोग क्रॉप्स जब कंप्लीट कर लेंगे तो कुछ न्यूमेरिकल्स वाले लेक्चर्स भी हम लोग एग्रोनॉमी में लेकर आने वाले हैं, जिससे आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। जैसे बीज दर कैसे कैलकुलेट किया जाता है, पौधे की दूरी अगर दिया रहेगा तो पौधों की संख्या आप कैसे कैलकुलेट करोगे, खाद का मात्रा अगर दिया रहता है तो खाद की जो रेट कितना, आपका आवेदन दर कितना होना चाहिए, एप्लीकेशन रेट। तो इस तरह के जो मेजर चीज़ें पे जिस पे न्यूमेरिकल्स आपके एमसीक्यूज बनते हैं उन चीज़ों पे हम लोग जो है अलग से न्यूमेरिकल्स पे लेक्चर्स भी लेकर आने वाले हैं, ठीक है। तो पहले अभी तो हम लोग जो फसल की शुरुआत किए हैं तो फसलों के बारे में पहले अध्ययन कर लेते हैं, फिर जो है इस तरह के बीज दर, पौधों की संख्या, खाद की मात्रा, इस पे जो है जो न्यूमेरिकल्स बनते हैं, चाहे फसल संघनता जैसे क्रॉपिंग इंटेंसिटी होती है, क्रॉप रोटेशन होती है, रोटेशनल इंटेंसिटी होती है, तो इन सभी पर जो है हम लोग जल्द ही न्यूमेरिकल के लेक्चर्स भी लेकर आने वाले हैं, क्योंकि आप देखोगे तो काफ़ी क्वेश्चंस जो है इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। रितेश मिश्रा सर फिजिक्स का क्लास कब से चलेगा? देखो बच्चा हम लोग जो है आप लोगों के लिए फिजिक्स बाकी अन्य सब्जेक्ट्स के भी क्लासेस में के लिए जो हम लोग दिन रात लगे हुए हैं, जल्द ही जो है आपके हमारे प्लेटफॉर्म BASIC SIKSHA पे आपको सारे सब्जेक्ट्स के क्लासेस मिलेंगे, ठीक है। परेशान होने की जरूरत नहीं है रितेश, जल्द ही हम लोग शुरू करेंगे आपके लिए फिजिक्स और बाकी भी जो सब्जेक्ट्स नहीं शुरू हुए हैं वो सभी का जो है शुरू हो जाएगा। हाँ नितिन श्रीवास्तव 170 के जी कॉटन, कपास का जो है बच्चा वो 170 के जी होता है, लेकिन जूट की अगर बात करोगे तो एक गठरी जूट का वजन कितना होता है तो 180 अस्सी के जी होती है, ठीक है। हम्म सर एग्रीकल्चर बायोलॉजी की भी क्लासेस चलेंगी। देखो हाँ एग्रीकल्चर बायोलॉजी जैसे देखो कुछ चैप्टर्स जो होता है, हाँ अरुण पूछ रहे हैं कि सर एग्रीकल्चर बायोलॉजी की क्लासेस भी चलेंगी। देखो एग्रीकल्चर में जो है कुछ चैप्टर्स बायोलॉजी के आते हैं, जैसे कि आप सभी को बता दूं प्लांट फिजियोलॉजी हम लोगों को पढ़नी होती है एग्रीकल्चर में, ठीक है। उसके बाद जेनेटिक्स एंड प्लांट ब्रीडिंग पूरी पढ़नी होती है, ठीक है। उसके बाद सेल बायोलॉजी पढ़ना होता है। तो जो भी चैप्टर्स बायोलॉजी से रिलेटेड है, ठीक है, और जिनसे क्वेश्चंस एग्रीकल्चर में पूछी जाती है, उन सारे सब्जेक्ट्स को मैं खुद ही कवर करूंगा, ठीक है। आप लोगों के एग्रीकल्चर के सिलेबस में ही कवर किए जाएंगे। प्लांट फिजियोलॉजी, सेल बायोलॉजी, उसके बाद जो है आप सभी के लिए यहाँ पे जो है जेनेटिक्स एंड प्लांट ब्रीडिंग, तो ये तीन जो मेजर चैप्टर्स है जो बायोलॉजी से रिलेटेड है, लेकिन एग्रीकल्चरल जो एग्जाम्स होते हैं उनमें प्लांट साइंस के तौर पर जो है अधिक से अधिक क्वेश्चन उन पोर्शन से पूछे जाते हैं। तो वो सारे जो पोर्शंस होते हैं बायोलॉजी से रिलेटेड एग्रीकल्चर के, वो सारी चीज़ें जो हम लोग यहाँ पे लाइव क्लासेस में कंडक्ट करेंगे, ठीक है अरुण। तो इसलिए परेशान नहीं होना है, एग्रीकल्चर बायोलॉजी से रिलेटेड भी क्लासेस हम लोग लेंगे, ठीक है। इसी चलिए अब हम लोग शुरू करते हैं बच्चों फिर। तो इतना ही पॉइंट हम लोगों को जूट के बारे में डिस्कस करना है, आगे बढ़ते हैं फिर। तो अगर जूट की वर्गीकरण देखोगे बच्चा, क्या होता है जूट की अगर कपास की वर्गीकरण आप देखोगे तो कपास के वर्गीकरण से रिलेटेड जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। कपास की वर्गीकरण दो तरह से होता है, एक होता है कोरकोरस ओलिटोरियस और कोरकोरस कैप्सुलैरिस। अब देखो यहाँ पे बच्चा ये चीज आपको ध्यान देना होगा। हम्म हाँ थैंक यू बेटा। चलिए चलो तो अब जो कपास की वर्गीकरण की हम लोग बात कर रहे थे बच्चा, तो दो तरह के वर्गीकरण इसमें मुख्य रूप से दो प्रकार के कपास जो है इसमें पाए जाते हैं। एक हमारा होता है कॉर्कोरस ओलिटोरियस, जिसे हम लोग मेथापैट जूट या फिर टोसा जूट कहते हैं। ये टोसा जूट आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। टोसा जूट जो होती है वो क्या होता है, तो टोसा जूट का वनस्पतिक नाम जो आपके एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। तो टोसा जूट जो होता है बच्चा, उसका वनस्पतिक नाम होता है कैप्सुलैरिस, यहाँ पे कॉर्कोरस ओलिटोरियस। और दूसरा जो होता है जिसे हम लोग सफेद जूट कहते हैं, क्या कहते हैं बच्चा, सफेद जूट। तो सफेद जूट जो होता है, या फिर इसको हम लोग टीटा जूट भी कहते हैं, क्या कहते हैं बच्चा, टीटा जूट। तो टीटा जूट या सफेद जूट की अगर हम बात करते हैं तो टीटा जूट या सफेद जूट क्या होता है, कॉर्कोरस कैप्सुलैरिस, जिसका नाम है कॉर्कोरस कैप्सुलैरिस। तो कॉर्कोरस कैप्सुलैरिस हमारा क्या है, सफेद जूट है या फिर टीटा जूट है। और ये सफेद किसके कारण से होता है, तो ग्लाइकोसाइड की उपस्थिति, और वो ग्लाइकोसाइड का नाम क्या है, कोरकैरिन। यानी कि कभी क्वेश्चन पूछा जाए कि कोरकैरिन तत्व जो है कहां पाया जाता है, तो कोरकैरिन तत्व के प्रेजेंस के कारण से ही, बच्चा ध्यान दे दो, कोरकैरिन कहां पाया जाता है, जूट में, कपा जूट में पाया जाता है, और इसी के प्रेजेंस के कारण से जो है ये जूट सफेद होता है। तो सफेद रंग का जूट यानी कि कॉर्कोरस कैप्सुलैरिस में सफेद रंग किसके कारण से होता है, तो इस चीज को ध्यान देना है। तो आप बताओगे कोरकैरिन के कारण से होता है, और कोरकैरिन इसका सफेद जूट का जो वनस्पतिक नाम है वो क्या है, कोरकोरस कैप्सुलैरिस। और जो हमारा यहाँ पे मेथा जूट या फिर पैट जूट या टोसा जूट जो है उसका कैप्सुलर ओलिटोरियस होगा। तो कोरकोरस कैप्सुलैरिस और कोरकोरस ओलिटोरियस, ये दोनों चीज को ध्यान देना है। अब इसमें एक गठरी जूट का वजन हम्म और इसके बीज दर छः से आठ के जी, ये चीज़ को आपको बता दिया गया है। अब देखो कटाई का इष्टतम तापमान, इष्टतम समय, कटाई का इष्टतम समय जो होता है तो कटाई का इष्टतम समय जो होता है वो 90 दिन में होता है। बुआई के 90 दिन बाद जो है आपको यहाँ पे हम्म ये जूट का ही क्लासिफिकेशन है बच्चा, यहाँ पे कॉटन का नहीं है ये। कॉटन का आप सभी को बता दिया गया था लास्ट क्लास में, Gossypium hirsutum, Gossypium arboreum, Gossypium herbaceum और गोसिपियम बारबाडेंस, ठीक है। ये हम लोग जो बात कर रहे हैं वो जूट का है, ठीक। हम्म चलिए गुड मॉर्निंग। चलिए आगे बात करते हैं ऑप्टिमम टाइम ऑफ हार्वेस्टिंग, यानी कि इष्टतम समय। तो देखो दो चीजें यहाँ पे आपको, यहाँ पे काफी बच्चों को जो कंफ्यूजन अगर हो रही है तो इसको मैं क्लियर कर दूं कि देखो इष्टतम समय जो कटाई के लिए होता है वो होता है बुआई के 90 दिन बाद। लेकिन अगर आपको <coughs> अच्छे उत्पादन और अच्छे क्वालिटी वाले रेशा चाहिए और अच्छे उत्पादन चाहिए तो उसके लिए हम लोगों को बुआई के बाद 135 से 140 दिन बाद अगर आप कटाई करोगे तो अच्छी उत्पादन अच्छी उत्पादन और रेशा के लिए आपको किस समय आपको कटाई करनी है, तो बुआई के 135 से 140 दिन बाद। लेकिन अगर इष्टतम समय कटाई के लिए देखोगे तो 100 ये जो है 90 दिन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान देते हुए अब आगे हम लोग डिस्कस करते हैं बच्चों। यहाँ पे देखो इंटरकल्चर ऑपरेशन, यानी कि जो हम लोग जूट के खेती में जो हम लोग कुछ गतिविधियां करते हैं, जैसे हम लोग इसमें कपास में बात कर रहे थे टॉपिंग के बारे में, डीलिंटिंग के बारे में, डिफसिंग के बारे में, ठीक है। तो इसी तरह से जो है बच्चों यहाँ पे दो गतिविधि जो हम लोग जूट में भी करते हैं। एक होता है आपका यहाँ पे रेटिंग और दूसरा प्रोसेस होता है हमारा रिबनिंग, ठीक है। तो रेटिंग और रिबनिंग, ठीक है, रिबनिंग एंड रेटिंग, ये दो ऐसे प्रोसेस है जो हम लोग किसमें करते हैं बच्चों, रिबनिंग और रेटिंग जो है हम लोग जूट में करते हैं, ठीक। तो अगर कभी भी क्वेश्चन पूछा जाए कि रेटिंग इज रिलेटेड टू, यानी कि रेटिंग कौन सी फसल से संबंधित है, तो रेटिंग जो है बच्चों वो हमारा जूट के फसल से संबंधित है। रिबनिंग किस फसल से संबंधित है, तो ये भी हमारा जूट के फसल से संबंधित है, ठीक है। तो इस तरह से बच्चों इंटरकल्चर ऑपरेशन से जब चीजें पूछी जाती है, कई बार पूछा गया, ठीक है। जब हम लोग एक बार एग्रोनॉमी जब कंप्लीट हो जाएगी तो उसको सम अप करके भी दो से तीन लेक्चर्स लेकर आऊंगा, जिसमें हम लोग कॉमन जो पॉइंट्स जहां जहां से सवाल आपके कॉम्पिटेटिव एग्जाम से उठाए जाते हैं उसको एक जगह अलग से हम लोग कंपेयर करें, तो उसमें भी हम लोग बात करेंगे कि सारे फसल का एक जगह कि कौन कौन से इंटरकल्चर ऑपरेशन कहाँ कहाँ की जाती है, ठीक है।
तो ये सब चीज़ें जो होंगी वो किस लिए होंगी, तो आप सभी के लिए रिवीजन के तौर पे, जैसे सारा जब क्रॉप कंप्लीट कराई दी जाएगी तो इस पे हम लोग बात करेंगे कि सारा फसल में इंटरकल्चर ऑपरेशन टेबल वाइज कि धान में कौन कौन सी होती है, गेहूं में कौन कौन सी होती है, इस तरह से एक बार समरी में जो है रिवीजन कराई जाएगी, ठीक। तो अभी फिलहाल हम लोग बात कर रहे थे जूट में, तो जूट में बच्चों रिबनिंग से रिलेटेड पॉइंट देख लेते हैं। रिबनिंग किसको कहते हैं? रिबन आप सभी ने देखा होगा किस तरह से जो है फीता जो बाल में बांधते हैं, गर्ल्स ने बांधा भी होगा रिबन, ठीक है, पीछे जो आपने बांधते हो, तो उसी तरह से बच्चों यहाँ पे क्या किया जाता है, जो जूट के जो फसल होते हैं कटने के बाद, ठीक है, आप सभी को यहाँ पे दिखा दूंगा मैं, डायग्राम दिखा देता हूँ पहले। हम्म, यहाँ पे देख लीजिए, इसी तरह से जो है बच्चों यहाँ पे जब कपास जो जूट होती है, जूट को जब हम लोग काटते हैं तो इसको इस तरह से पानी में फैलाने से पहले इसको रिबन से इस तरह से एक गठरी के तौर पे उसको बांधा जाता है, ठीक है। तो उसी प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं, रिबनिंग कहते हैं। तो देख लेते हैं रिबनिंग क्या होता है सबसे पहले। तो रिबनिंग मतलब होता है इसमें ये सबसे ज़्यादा चाइना और ताइवान में किया जाता है, बट भारत में जो है ये आमतौर पे नहीं की जाती है, ठीक है। तो ये भारत में आमतौर पे नहीं की जाती है, भारत में आमतौर पर नहीं होता है, होता है। चीन और ताइवान में होती है। कहाँ होती है बच्चा? चीन और ताइवान में होता है। तो इस चीज को ध्यान देना है आप सभी को। उसके बाद ये इसमें किया क्या जाता है, तो consist of peeled out bark of green plants immediately after harvesting. <coughs> तो सबसे पहले जैसे ही कटाई हो जाती है, ठीक है, कटाई होने के बाद, हम्म, क्या पूछ रहे हैं मयंक पटेल, हाँ, तापमान 34 डिग्री सेंटीग्रेड होता है और 7 दिन तक सड़ाया जाता है। हाँ, ये रेटिंग की बात हो रही है, ठीक है बच्चा। अभी हम लोग जो बात कर रहे हैं वो रिबनिंग है, इसके बाद हम लोग फिर रेटिंग की बात करेंगे मयंक, ठीक है। तो यहाँ पे बच्चों अगर देख रहे थे इसमें क्या किया जाता है, सबसे पहले कटाई होती है, कटाई के बाद उसके जो तुरंत जो छिलका उसका हटा देने के बाद उसको हम लोग रिबन में उसको बांधा जाता है, बंडल किया जाता है और उस बंडल को बाद में फिर रेटिंग के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। तो देख लेते हैं अब रेटिंग क्या होता है। जो रेटिंग अभी बता रहे थे मयंक, रेटिंग क्या है, एक सड़न प्रक्रिया है, ठीक है। इसमें क्या होता है, माइक्रोब्स जितने भी हमारे जो जीवाणु होते हैं, कीटाणु होते हैं, उन सभी के कारण से जो उसकी बाहरी जो लेयर होती है हरी रंग की, उसको सड़ाया जाता है और जब वो सड़ जाता है तो उसको सड़ से ऐसे हटा देने पर आपको रेशा आपके ऑब्टेन हो जाते हैं, जूट के जो धागे होते हैं उसको ऑब्टेन किया जाता है। और इसी के लिए आपको दो चीज़ें ध्यान देता है, इसमें कितना समय लगता है। तो रेटिंग के लिए जो होता है बच्चा, रेटिंग के लिए 8 से 30 दिन का समय लगता है, दिन का समय लगता है।
और इस प्रक्रिया में होता क्या है तो उसके जो बैक्टीरिया जीवाणु के द्वारा उसके जो बाहरी परत होती है उसको सड़ाया जाता है, और जैसे बाहरी परत सड़ जाता है तो उसको सड़ से ऐसे हटाने के बाद आपको अंदर का जो रेशा रहता है, जो फाइबर रहता है, वो आप इजीली निकाल सकते हो, ठीक है। और इसके लिए जो है धीमी बहता हुआ पानी, ठीक है, धीमी धीमी बहने वाला पानी, ठीक है, धीमी बहने वाला पानी उपयुक्त होता है, ठीक है, धीमे बहता पानी। इसके लिए कैसा पानी चाहिए तो धीमे बहने वाला। क्यों? अगर स्पीड में पानी बह रही है तो आपके जूट को भी वो क्या करेगा, बहा के ले जाएगा। तो जो आपका यहाँ पे सड़न प्रक्रिया है, जो जैविक सड़न प्रक्रिया है, वो पूर्ण रूप से नहीं हो पाएगी। तो इसलिए हमारा जो पानी होना चाहिए वो कैसा होना चाहिए, धीमे धीरे धीरे बहने वाला पानी होना चाहिए, धीमे बहता पानी आवश्यकता होता है। और इसके लिए जो इंपॉर्टेंट, जिससे कई बार क्वेश्चन पूछा गया है कि इसके लिए तापमान कितनी चाहिए, तो तापमान जो होती है रेटिंग के लिए बच्चा वो आपका कितना होना चाहिए, तो 34 डिग्री सेंटीग्रेड होना चाहिए। ये आपको इंपॉर्टेंट है, इसको अलग से मार्क कर लीजिएगा। <coughs> ये हमारा क्या है, तो जैविक सड़न प्रक्रिया है, सबसे पहला पॉइंट। दूसरा, 8 से 30 दिन का समय लगता है, दूसरा पॉइंट। तीसरा, पैन पानी जो है वो धीमे बहता हुआ बहने वाला होना चाहिए। और चौथा पॉइंट इसके तापमान। यही चार पॉइंट से आपके क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, ठीक है। तो इस चीज को जरूर से ध्यान दे दो। हम्म हम्म चलिए आगे बात करते हैं। यहाँ पे बच्चों इसके बीज उपचार के लिए, ठीक है, बीज उपचार के लिए क्या करते हो, तो बीज उपचार के लिए बच्चा हम लोग क्या यूज करते हैं यहाँ पे, कैप्टेन और केरेसन, ठीक है, 5 ग्राम प्रति केजी बीज, एक केजी बीज के लिए 5 ग्राम केरेसन या कैप्टेन का प्रयोग करोगे। तो बीज उपचार के लिए हम लोग कैप्टेन या क्रेसन का प्रयोग करते हैं, ठीक है, कैप्टेन और केरेसन का, तो केरेसन का प्रयोग करते हो। और इसका बुआई का समय जो होता है वो टोसा जूट का अप्रैल मई में और अब सफेद जूट का मार्च अप्रैल में, ठीक है। तो बुआई का समय भी आपको ध्यान देना है, बुआई का समय, ठीक है। तो इस तरह से बच्चों आज के लेक्चर जो है हम लोग इतना ही डिस्कस करेंगे, ठीक है। जूट से रिलेटेड भी चीज़ें आपको बेसिक बता दी गई, कपास से रिलेटेड, तो जो हमारे जितने भी फाइबर क्रॉप थे, ठीक है, रेशे वाली फसल, उसके बारे में आप लोगों को आज के लेक्चर में हमने डिस्कस कर दिया। फिर नेक्स्ट जो लेक्चर होगी बच्चा, उसमें हम लोग स्टार्ट करेंगे पोटैटो के बारे में, ठीक है, यानी कि आलू। भले आलू हम लोग की हॉर्टिकल्चर की क्रॉप है, लेकिन इसको हम लोग एग्रोनॉमी में डिस्कस किया जाता है, क्योंकि ये मेजर कैश क्रॉप जितने भी हमारे नगदी फसल है उन सभी के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। तो उसमें हम लोग बात करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में बच्चों पोटैटो के बारे में, ठीक है। तो सभी लोग जो है अगली क्लास में फिर से मिलते हैं, ठीक है। और नेक्स्ट लेक्चर में इससे आने से पहले एक बार इसको रिवाइज जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट जो लेक्चर होगी वो आलू पेन होगी, ठीक है। तो चलिए आज की क्लास हम लोग इतना ही करते हैं बच्चों। सभी लोग जो है नेक्स्ट क्लास में फिर मिलते हैं। गुड नाइट, टेक केयर। सभी लोग जो अपने घरों में रहिए और अपना ख्याल रखिए और पढ़ते रहिए बच्चों, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। Thank you so much, good night.